उनका जो फर्ज है वो अहले सियासत जाने। मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। कुछ ऐसा ही काम करने निकले हैं दिल्ली आईआईटी से रिटायर प्रोफेसर Vipin Kumar Tripathi ji, जिन्हें Pamphlet Man के नाम से भी जाना जाता है। आपने अभी कर्नाटक चुनाव के मद्देनजर 9 दिन का कैंपेन चलाया और लोगों से अपील की कि आने वाले विधानसभा चुनाव में जन सरोकार से जुड़े मुद्दों को ध्यान में रखकर वोट करें। तो ऐसी एक मुहिम लेकर निकले हैं त्रिपाठी जी और आज वो हमारे साथ खुद न्यूज़ क्लिक स्टूडियो में मौजूद हैं। विपिन त्रिपाठी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत न्यूज़ क्लिक में। हमने आपको शाहीन बाग में देखा, हमने आपको और जगह धरने प्रोटेस्ट में देखा। आप अपने ढंग से अकेले ये सब नफरत के खिलाफ एक कैंपेन आप लगातार मुसलसल चला रहे हैं, मोहब्बत का पैगाम दे रहे हैं। तो पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को बताएँ कि ये कैंपेन क्या है और इसका विचार आपके मन में कैसे आया।
ये उन्नीस सौ नवासी की बात है, 1989, जब देश में बड़े दंगे हुए, ख़ासतौर से भागलपुर में हुआ और रामशिला पूजन के नाम पर काफ़ी नफ़रत थी मुल्क में। उस वक़्त जब मैं लोगों से बात करता था तो पढ़े लिखे लोगों के दिमाग में ख़ासतौर से एक घिन पैदा हो गई थी अपने ही देश के जुलाहों से, किसानों से, क्योंकि उनका मजहब आपके मजहब से फ़र्क था, इसलिए आपको घिन महसूस हो रही थी। और ये बात मुझे बहुत चुभी। तब मैंने तय किया था कि मैं इसकी बीमारी के ख़िलाफ़ जो भी मुझसे बन सकेगा करूँगा। और तब मैंने एहसास किया कि ये बीमारी एक दिन की नहीं है, ये बीमारी तो लगभग जब से स्टीम इंजन बना तब से चल रही है। वजह ये थी कि तमाम गरीब मुल्कों पे यूरोप के मुल्कों के कब्जे हो गए और उनको अपनी हुकूमत मजबूत करने के लिए उन देश के अवाम को नस्ल के नाम पे या धर्म के नाम पे तोड़ना था। हमारे मुल्क पे अंग्रेज़ों की हुकूमत हुई अट्ठारह सौ सत्तावन के बाद से। जब देखा उन्होंने कि उस लड़ाई में तो हिंदू और मुसलमान सबने मिलके अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ी, तो उनके दिमाग में फिर आ गया कि भाई हमें इस मुल्क को धर्म के नाम पर पोलराइज करना है, ध्रुवीकरण करना है। वो बीमारी तब से चली आ रही है। बदकिस्मती से हमारे हिंदुस्तान के संपन्न वर्ग ने, ज़मींदार तबके ने, अफसर तबके ने, व्यापारी तबके ने इस मुहिम को ताकत दी और वो आज बीमारी हमारे सर पर है। और इस वक्त हालत ये हो गई है कि एक आदमी अपने पड़ोसी से नफरत करने लगा है, ये नहीं देखता है कि वो पड़ोसी तो एग्जैक्टली तुम्हारी तरह है, वो भी शोषित है, वो भी शिक्षा से महरूम है, वो भी बीमारी से जूझ रहा है, उसको भी अपनी बेटी की शादी में दिक्कतें आ रही हैं, हमें कुछ दिखता नहीं उसका।
पता नहीं इस किस्म का जुनून, तो इसलिए मैं सोचता हूँ इसमें काम करूँ।
तो एक फिजिक्स का प्रोफेसर एक नफरत की बीमारी का इलाज करने निकला, वो भी अकेला। आ, अभी मैं आपको, जैसे आप जानते ही हैं कि अभी एक संगठित प्रयास हुआ जो राजनीतिक प्रयास था, भारत जोड़ो यात्रा, वो भी ऐसी एक मोहब्बत का पैगाम लेकर निकले। राहुल गांधी ने वो संवाद भी उनका बड़ा मशहूर रहा कि मैं नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने आया हूँ। तो आप भी मोहब्बत की दुकान खोलने निकले हैं, लेकिन आपने अकेले चलने की राह चुनी। ये एकला चलो आ, क्या है, क्यों आपने ऐसा सोचा और क्या इससे कुछ बदल सकता है, आप क्या मानते हैं?
अकेला तो दरअसल मैं नहीं हूँ, क्योंकि जब मैंने 1990 में भागलपुर के दंगे की हिंसा और राम जन्मभूमि आंदोलन से उपजी नफ़रत के सवाल पर अमेरिका में एक दस्तखत अभियान चलाया तो 4000 लोगों से मिला था मैं, और उस कैंपेन में कई प्रोफेसरों ने, कई विद्या रिसर्च स्कॉलर्स ने मेरी मदद की थी, तो साथ थे। अब ठीक है, हमारा कोई ऐसा एक संगठित पॉलिटिकल ग्रुप नहीं है, लेकिन तमाम हमारे विद्यार्थी, मेरे दोस्त और मेरी जान पहचान के बहुत सारे प्रोफेसर्स, जिनको मैं नहीं भी जानता, ऐसे तमाम लोग ये काम कर ही रहे हैं अपने अपने तरीके से।
मतलब आपका कारवां जो चला तो आप अकेले चले एक तरह से, फिर कारवां बनता गया, जी जी।
बनता चला गया, लूज कारवां है। जी जी।
आ, अभी हम फिर उस पर आए मुद्दे पर, अगर कि अभी आप कर्नाटक में थे सत्ताईस मार्च से चार अप्रैल तक, नौ दिन का आपने, अब कर्नाटक में चुनाव हैं, तो आपने कर्नाटकों के छात्रों के बीच भी गए, मेहनत कशों के बीच भी गए, तो आपका अनुभव क्या है कर्नाटक चुनाव में, क्या माहौल आप देख रहे हैं और आपके कैंपेन से क्या कुछ लोगों ने सीखा, कुछ पूछा, कैसा अनुभव है आपका कर्नाटक को लेकर?
जी जी। ये तीन स्तरों पर मैंने काम किया। पहला काम तो यही था कि आम लोग, रेहड़ी वाले, ऑटो चलाने वाले, रिक्शा चलाने वाले, इनसे बात करूं। तो वहाँ पर जो ऑटो वाले हैं वो तो हिंदी समझते हैं। मैंगलोर गया सबसे पहले, मैं चार दिन रुका उधर, उडुपी में एक दिन के लिए गया। जब मैं वहाँ पर्चे बांटे अपने, तो यही कहता था लोगों से कि भाई आप इंसान बन के वोट करें, हिंदू मुसलमान बन के वोट ना करें, क्योंकि आप एक जिम्मेवारी लेके खड़े हुए हैं। आप पे फ़र्ज़ है कि ऐसी हुकूमत लाओ जो ऊपर की तरफ ना देखे, कॉरपोरेट की तरफ, अवाम की तरफ देखे, उसको जलील ना करे। सबसे पहला मसला हमारे मुल्क का है कि लोगों के दिमाग में घृणा निकल जाए, सरकार पोलराइज ना कर सके, ये सूरत पैदा हो जाए। तो ऐसी हुकूमत चाहिए जो पोलराइज ना करे, सबको साथ लेके चले। ये मैं कहता था। तो ये बात बाई एंड लार्ज हिंदुओं को, मुसलमानों को, औरतों को, मर्दों को, सबको समझ में आती थी। कई बार लोग मेरी भाषा नहीं समझते थे तो पड़ोसी से पूछते कहे क्या रहे हैं, तो वो आपस में चर्चा करके बता देते थे। मैंने करीब साढ़े चार हज़ार पर्चे बांटे।
इन नौ दिनों में, और एक मुझे बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला। कुछ ऐसे लोग भी मिले जिन्होंने मुझे फ़ोन करके कहा कि तुम गलत पर्चा बांट रहे हो, इसमें लिखा है कि साहब वो चालीस परसेंट की सरकार से छुटकारा। मैंने कहा आप सेंटेंस पूरा पढ़ो। उसमें मैंने ये लिखा था कि कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन भी चिल्ला रही है कि हमें 40 प्रतिशत कमीशन की सरकार से छुटकारा दिलाओ, और ये अखबार में खबर छपी है। लेकिन वो बार बार हम पे धमकी देते रहे कि आपको पुलिस स्टेशन आना पड़ेगा। हमने कहा पढ़ तो लो पहले, खैर बाद में वो रुक गए। अगले दिन मैंने फिर पर्चे बांटे तो, तो लोगों की और ज़्यादा मुझे मोहब्बत मिली। मैं महसूस करता हूँ कि हमारे हिंदुस्तान में अगर सौ लोग सच्ची बात को सुनने का सुनने के लिए लालायत हैं, तो पाँच सात आदमी ऐसे भी हैं जो सच्ची बात को इंटिमिडेट करके दबाना चाहते हैं, पार्लियामेंट में भी दबाना चाहते हैं और सड़क पर भी दबाना चाहते हैं। ये मुझे इस खतरे का एहसास हुआ और ये मैंने रियलाइज़ किया कि जो पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर्स हैं उनमें हौसला आना ही चाहिए कि आप इस, इस इंटिमिडेशन से घबराएं नहीं, आप अपनी ज़बान से सच बोलें, नम्रता के साथ बोलें, लेकिन सच बोलें, इस पे आप टिकें। तो एक बात तो ये। दूसरा, जो बच्चों में मैं गया यूनिवर्सिटीज़ में, उसमें मैंने चुनाव की चर्चा नहीं की। उसमें तो मैं सिर्फ इतनी कहने गया था कि आज़ादी की एक मंजिल हमने सन सैंतालीस में हासिल की, वो एक मंजिल थी। अब हमें बहुत बड़ी मंजिल हासिल करनी है आर्थिक आज़ादी की। हमारे मुल्क में लोग बेरोज़गार हैं, पढ़ाई लिखाई से महरूम हैं, बहुत लोगों की पढ़ाई, ज़्यादातर की पढ़ाई तो अस्सी परसेंट लोगों की पढ़ाई बारहवीं के बाद छूट जाती है और अपने पाँव पे खड़े नहीं हो सकते वो शिक्षा के, शिक्षा के आधार पे। तो ये हमारे सामने जब तक हमारे मुल्क का हर आदमी अपने पाँव पे आर्थिक रूप से खड़ा ना हो जाए, सोचने के मामले स्वावलंबी ना हो जाए, हमारी आज़ादी अधूरी है। ये बात बच्चों को जमती थी। और अकेले हिंदुस्तान की प्रॉब्लम नहीं है, सारे के सारे एशियन मुल्कों की, अफ्रीकन मुल्कों की और बड़ी तादाद में यूरोपियन मुल्कों की भी समस्या है। तो मैं कहता था कि यह ह्यूमैनिटी एक ही है। ये ज़माना ख़त्म हो गया कि मैं हिंदुस्तानी, तुम पाकिस्तानी, तुम अमेरिकन, तुम चीनी। हमारे मुल्क के तीन करोड़ लोग तो विदेशों में रहते हैं, हम सब एक ही हैं, पूरी ह्यूमन सिविलाइजेशन एक है। और हर किसान का, मजदूर का, चाहे वो किसी खित्ते में धरती पे रहता हो, दर्द तो एक ही है। इसलिए घृणा मत करो किसी से, धर्म के नाम पे, जात के नाम पे, देश के नाम पर मोहब्बत पैदा करो, उसमें बहुत ताकत है।
तो आप एक वैश्विक नागरिक का नज़रिया लेकर चल रहे हैं और हमारा देश में अभी लोग जात पात से ही ऊपर नहीं उठ पाए पा रहे, तो एक बड़ा मुश्किल आपका काम और टास्क है।
जी जी।
और ये आपने जैसे बात भी बताई कि आपको बीच-बीच में रोकने की भी कोशिश की गई। मैं यही पूछना चाह रहा था आपसे कि ऐसा दौर है जब कुछ भी बोलने पर बहुत मुश्किल हो रही है और तमाम मुकदमे, एफ आई आर, धमकियाँ, हमले, आप लगातार काम कर रहे हैं नब्बे के दशक से, तो क्या ये सब भी झेलने को आपको मिला? आप परेशान हुए
मिला तो <laughs> मिलता है, जैसे आ गया
तो डर नहीं लगता?
दस पाँच मिनट के लिए, फिर हिम्मत आती है कि भाई हम काहे के लिए खड़े हुए हैं, अगर कोई काम चालू किया है तो अगर इस इंटिमिडेशन से घबरा जाऊं तो फिर काहे के लिए मैं खड़ा हुआ था, तो फिर अंदर से एक ताकत आती है। जैसे अब उसका जो कॉल आया मेरे पास मैंगलोर में, तो मैंने सोचा कि जब उसने कहा कि पुलिस थाने आना पड़ेगा, तो हमने कहा हो सकता है पुलिस में ये कंप्लेंट करें, जो भी करें, क्योंकि एक आध बार इंदौर में मेरे ऊपर खिला, मतलब किसी ने मुकदमा दायर वो किया, एफ आई आर लिखाई और गवर्नर को भेज दी, मतलब आईआईटी में नौकरी करता था, तो वहाँ से जांच आ गई। तो, तो डिप्टी डायरेक्टर ने मुझे बुलाया, बोले साहब ये आप आईआईटी की रूल्स बुक पढ़ लें। तो मैंने पढ़ा उसको, मैंने बंद कर दिया। हमने कहा सब बात क्या है? कहने लगे कि आप इंदौर गए थे? मैंने कहा गया तो था। तो बोले आपने वहाँ पर एक स्पीच दी थी। मैंने कहा मैं साइंस के वर्कशॉप पे लेक्चर देने गया था, मेरे पांच लेक्चर थे, एक इंटरनेट एक वर्कशॉप चल रहा था, national workshop on laser physics, उसमें मेरा लेक्चर था। तो जब मैंने लेक्चर दिए तो मैंने कहा था कि हम इसी शर्त पे जाएंगे कि एक लेक्चर मेरा इंसानियत पे होगा। तो बोले लेकिन आपको पता है कि आप पॉलिटिकल एक्टिविटी में हिस्सा, मैंने कहा नफरत पॉलिटिकल बीमारी भी है, लेकिन ये हमारे आधे रिश्तेदार, हमारे आधे दोस्त इस बीमारी से जकड़ गए, तो ये सांस्कृतिक जहनीत की बीमारी, मानसिक बीमारी है, इसलिए आप जो कहना चाहें कह लें।
जी जी जी। जैसे मैंने कोरोना के टाइम में कहा था कि इतनी नफरत को लेकर किधर जाओगे, तुम कोरोना से पहले ही मर जाओगे।
जी, क्या बात कही आपने, लाजवाब बात कही, वाह।
तो <laughs> तो ये बीमारी इस महामारी से भी ज़्यादा बड़ी है।
है।
अच्छा, आपने जैसे मैं मैं खुद मानता हूँ इस बात का, जैसे जिगर साहब ने तो कहा कि मेरा पैगाम मोहब्बत है, लेकिन मोहब्बत में मेरा मानना आजकल ये भी है कि अगर जो उनका फ़र्ज़ है उससे आवाम आगाह ना हो, उन्हें ना मालूम हो, तो फिर वो पैगाम मोहब्बत का आगे नहीं जाएगा। तो राजनीति की बात, राजनीति की बात किए बिना बात अधूरी रहती है, केवल मोहब्बत या इंसानियत की बात किए बिना, क्योंकि वही दरार डाला।
सही।
तो जैसे आपने राजनीति और कॉरपोरेट के गठजोड़ की भी बात की, वो चिंता की, वो क्या चिंता देख रहे हैं आप?
बल्कि मैं तो ये मानता हूँ कि ये जो डेढ़ सौ बरस से इस धरती पर नस्लवाद और सांप्रदायिकता की आंधी आई हुई है, ये औजार है प्रोमिनेंट, ये प्राइमरीली बिजनेस इंटरेस्ट की वजह से चालू हुआ। इंग्लैंड में जब कारखाना बना स्टीम इंजन की ईजाद के बाद सत्रह सौ छिहत्तर में स्टीम इंजन बना, उसके चालीस साल, बीस तीस साल में मैनचेस्टर में बयालीस बड़े बड़े कारखाने खड़े हो गए। कारखानों के लिए ज़रूरत थी कच्चे माल की, कारखाना बनाने के लिए लोहे की, कारखाना चलाने के लिए कोयले की, और कारखाने का माल बेचने के लिए बाजार की। तो उनने कहा कि भाई इंग्लैंड में हिंदुस्तान का, इंग्लैंड का हिंदुस्तान पे ऑलरेडी कब्जा हो रहा था, तो उन्होंने कहा कि भाई यहाँ के जो खेती है, यहाँ की जो इकोनॉमी है, उसको हम ब्रिटिश का गुलाम बना दें, लेकिन यहाँ से कोई आवाज़ ना खड़ी कर सके, लिहाजा यहाँ के अवाम को तोड़ना। तो सांप्रदायिकता तो प्राइमरीली बिजनेस इंटरेस्ट का ही। और जब हम आज़ाद हो गए तो उन्नीस सौ उनहत्तर से फिर तमाशा हिंदुस्तान में चालू हुआ। बीस बरस तक तो उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनहत्तर तक तो हिंदुस्तान में बड़ा पॉजिटिव हमारा डिस्कोर्स था, पॉलिटिकल डिस्कोर्स। लोग सही मुद्दों की बात करते थे, मोहब्बत की बात होती थी, नफरत बहुत कम थी, एक आध जगह दंगा वगैरह हो गया तो वो ना के बराबर। लेकिन उन्नीस सौ उनहत्तर में जब अहमदाबाद में दंगा हुआ और भिवंडी में बम्बई के नज़दीक दंगा हुआ, तो उसने एस्टेब्लिश किया कि अगर आपको पुरानी मशीन हटा के नई मशीन लानी है, अगर कारोबारों पे कब्जा अपना बढ़ाना है, छोटे कारीगरों को उठने नहीं देना है, तो इनको तोड़ो। और सांप्रदायिकता औजार बनी बिजनेस इंटरेस्ट का। इसलिए जो गठजोड़ की मैं बात करता हूँ वो सीधा है, ऑब्वियस है। मैं बस्तियों में, बाज़ारों में जाता हूँ, चाहे वो सीए प्रोटेस्ट के ज़माने में गया हूँ या और किसी मुद्दे को लेके जाऊँ, ये सारा का सारा हमारे हिंदुस्तान का बिजनेस क्लास, उसमें दस परसेंट तो खुले दिमाग के लोग हैं। उसी तरीके से पढ़ा लिखा तबका, उसमें बीस पच्चीस परसेंट खुले दिमाग के लोग भी हैं। लेकिन बाकी लोगों के दिमाग में के दबा के रखो, कुचल के रखो, ये दुर्भावना काम कर गई। तो ये मैं मानता हूं कि सांप्रदायिकता का प्राइमरी सोर्स या फाउंटेन हेड आर्थिक शोषण है।
तो मैं ये जानना चाहूँगा, क्योंकि आप लंबे समय से और आपने पूरा इतना इतिहास का जिक्र किया और पूरी एक जो यात्रा है, क्या आज वो खतरा बढ़ा है या वही है या कम हुआ है? कैसे देख रहे हैं सांप्रदायिकता का, नफरत का खतरा आज बढ़ा है या घटा है?
बढ़ा है, बढ़ा है। खासतौर से कंप्यूटर ने बड़ी मदद की इन लोगों की। उन्नीस सौ इक्यानवे में हमारे देश में नई आर्थिक नीति आई। ठीक है, हमारे लिए उस वक्त भुगतान का संकट खड़ा हो गया था, तो हमारे सामने कोई रास्ता नहीं था, तो जाना था उस रास्ते। लेकिन इसका सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा हुआ नई आर्थिक नीति का, व्यापारी तबके को हुआ। बाहर से काम मिलने लग गया, आउटसोर्सिंग हुआ। हमारे यहाँ का इंजीनियरिंग के दाखिले बहुत बढ़ गए, जो पहले डेढ़ लाख होते का इंटेक था वो साढ़े सत्रह लाख हो गया, तो बड़ा फ़ायदा हुआ। लेकिन जिस तबके को इस आर्थिक नीति का फ़ायदा हुआ वही तबका ज़्यादा सांप्रदायिक हो गया। वही टेलीविज़न चैनल, हमारे यहाँ एक टेलीविज़न चैनल चलता था पहले, जब पहले, बाद में जब नई आर्थिक नीति आई तो सैकड़ों चलने लग गए।
जी जी।
लेकिन जितने सैकड़ों चैनल चले, इन पे कब्जा मुट्ठी भर उन्हीं रईसों का हो गया और इनके जहन में नफरत एक पॉलिटिकल इंस्ट्रूमेंट था, लिहाजा ने उसको बढ़ावा दिया। आज हालत ये होगी कि हमारा मीडिया, जिसका काम था प्रेजुडिसेस निकालना, इंसान के सोच को सही बनाना, हमारे कॉलेजेस जिनका काम था लोगों को ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिविटी लाना, सत्य के एक्सपोजर या एक्सप्लोरेशन के लिए प्रवृत्त करना, वो हट गए उससे। तो इस वक्त तो खतरा बहुत बड़ा है।
तो एक आखिरी कमेंट, क्या ऐसी मुहिम जो इंडिविजुअल या कुछ लोगों को साथ लेकर चलती है, वो कुछ बदलाव ला पाएगी समाज में? एक छोटा सा कमेंट।
मैं ये तो नहीं कह सकता कि मेरी मुहिम से बदलाव आएगा, क्योंकि मैं तो कभी-कभी यात्राएं निकालता हूँ दिल्ली में, तो कभी दो चार लोग साथ हो जाते हैं, कई बार अकेला जाना पड़ता है। लेकिन ये मैंने महसूस किया कि मैं अकेला नहीं हूँ इस मुल्क में, हमारे जैसे इस मुल्क में बड़ी तादाद में लोग हैं। और ये मैं मानता हूँ कि अगर एक गांव में आबादी जिसकी दो हज़ार हो, अगर दो लोग भी सच्ची बात कहने का हौसला पैदा करें तो बाकी गांव के जो लोग हैं, उस गांव में बीस दंगाई प्रवृत्ति के लोग भी हैं, लेकिन ये दो लोग उन पर बहुत भारी पड़ेंगे। दंगाइयों का तो नेटवर्क है हमारे देश में। लिंचिंग की आपने कहीं से कॉल की और हजार आदमी जमा हो गए, किसी का कत्ल किया और कातिलों के हक में आपने महापंचायत कर दी, ये तो होता है। लेकिन उसी गांव में मैं मानता हूं कि अभी हमारे हिंदुस्तान का अवाम, मजदूर, कारीगर, किसान जिंदा है, उसकी आत्मा मरी नहीं है, वो नफरत से ऊपर है और वही हिंदुस्तान को जिंदा रखेगा। हमें सिर्फ इतनी ज़रूरत है, गांव पीछे दो आदमी, हर मोहल्ले में दस पाँच आदमी, हर शिक्षण संस्था में दो चार विद्यार्थी या टीचर्स सही सोच के चाहिए, आप माहौल बदल देंगे।
आ, बस आखिरी में अब समाप्त करूंगा, आपसे काफ़ी बातचीत हुई। एक आप गीत बहुत सुनाते हैं सब जगह जहां भी जाते हैं, मैं चाहता हूं कि दो तीन लाइनें उसकी लास्ट में गुनगुना दें।
वो मैंने एक अभी क्या हुआ कि किसी ने मुझे ये मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप के सवाल पे कहा कि मौलाना रोते रहो उम्र भर, तो मौलाना बड़े एहतराम सम्मान की चीज़ है, लेकिन मुझे तो उन्होंने गाली के रूप में इस्तेमाल किया। तो मैंने कहा कि ये ज़ुबान बंद करने की कोशिश ठीक नहीं है, तो उसके दो शेर सुनाता हूँ।
जी।
बदजुबानी से ज़ुबान खामोश करने आए हो, प्यार के इस बाग को बर्बाद करने आए हो, बदजुबानी से ज़ुबान।
आए हो।
आखिरी शेर इस गज़ल का ये है, फेंक दो खंजर मोहब्बत का समंदर खोल दो, जुल्म शोषण से लड़ो जिसके लिए तुम आए हो बदजुबानी।
जी। क्या बात। एक वो जो आपने वहाँ छात्रों के बीच भी सुनाया कर्नाटक में, चलो संसार को ऐसे भी, वो उसकी भी एक पंक्ति, दो पंक्तियाँ पढ़ दीजिए।
चलो संसार को ऐसे भी हिलाया जाए।
हिलाया जाए।
चलो संसार को ऐसे भी हिलाया जाए। जुनू के दौर में सच बात को कहा जाए। जुनू के दौर में सच बात को कहा जाए। इसका भी आखिरी शेर और सुन ले जरा।
जी, दर्दमंदी।
दर्दमंदी से बड़ा धर्म नहीं दुनिया में।
बेशक।
दिलों में दर्द का एहसास जगाया जाए।
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया Vipin Kumar Tripathi जी।
बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे खुशी है कि आपसे बात करने को मौका लगा।
जी, और आपने देखा कि इस उम्र में भी क्या अलग जगहें हैं त्रिपाठी जी, प्रोफेसर साहब, फिजिक्स के प्रोफेसर और नफ़रत की बीमारी का इलाज करने निकले हैं। अब देखिए कितने सफल हों या नहीं हों। उन्होंने कहा कि हर गांव में, हर मोहल्ले में अगर दो दो लोग भी इकट्ठे हो जाएं तो वही है, और एक उसका एक संगठित रूप भी सामने आए, एक राजनीतिक पहलकदमी भी हो, तभी एक कुछ बदलाव संभव होगा। पर बोलना तो ज़रूरी है। जैसे मैं भी अपने शेर से बात ख़त्म करूं कि हालांकि ये दौर जो है उसको कह रहा हूं कि सच कहने में सर कटने का खतरा है, सच कहने में सर कटने का खतरा है, चुप रहने में दम घुटने का खतरा है।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है भाई, लाजवाब बात के,
तो दम घुट जाएगा अगर आप चुप रहेंगे और फिर बोलने को कुछ नहीं रहेगा, और तो इससे बेहतर है कि बोला जाए और आगे बढ़ा जाए।
क्या बात है।
इसी मोहब्बत के पैगाम को लेकर इस न्यूज़ क्लिक के इस विशेष कार्यक्रम में आप सब शामिल हुए, आप आए, आप इसे देख रहे हैं, सबका शुक्रिया, धन्यवाद।